अगर एक शांत व्यक्ति को कोई परिशान करता है तो जेनरली वो उसे इग्नोर कर देता है, जिससे परिशान करने वाले को लगता है कि सामने वाला शायद कमजोर है या लड़ना नहीं जानता, लेकिन इससे बड़ी बेवकुफी नहीं हो सकती। शान्त रहने वाला इंसान सामने वाले से नहीं पर खुद से डरता है। उसे पता रहता है कि अगर उसका गुस्सा फूटा, तो सामने कोई भी टिक नहीं पाएगा और ना ही इतने नुकसान को सहन कर पाएगा। एक शरीफ इंसान जब बिगड़ता है तो शैतान भी कानों को हाथ लगा लेता है